कविता कौशिक कहती है कि चोलर्स ने उनको बखू भी ट्रेन किया है बिग बॉस सीजन 14 के लिए आई जानते हैं खबर डीटेल में पर उससे पहले हमारी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्ते दोस्तों मैं उशुलकाचवान और आप देख रहे हैं मूवी जड़ा दोस्तों मैं आपको ये बता दू कि कविता कौशिक जो है वो लेडी दबंग के नाम से बहुत जादा फेमस है और मैं आपको ये बता दू कि अभी उन्होंने वाइल कार्ट के तौर पर एंट्री ले ली है बिग बॉस सीजन 14 में और आते ही वो बन गई है हाउस की कैप्टन जी दोस्तों अब मैं आपको ये भी बता दू कि कविता कौशिक ने आखिर क्या ही कहा हाली में उनका एक interview हुआ था और exclusive interview में वो ये कहती है कि मुझे अब कोई फरक नहीं पड़ता मैं almost मुझे 10 साल के उपर हो गए है industry में और मुझे अभी सची में फरक नहीं पड़ता है and I have nothing to lose मेरे पास यसा कुछ भी नहीं है कि जो मैं खो दूंगी इस show में आकर कि और वो आगे चलकर ये भी कहती है कि social media जादा toxic है Big Boss season 14 से और मेरे जो trollers है ऐसे भी trollers है जो मुझे जानते तक नहीं है वो भी मेरे ऊपर बार बार कुछ न कुछ कहते रहते हैं तो trollers ने मुझे बखुबी train किया है Big Boss season 14 के लिए और मैं अच्छे से ready हूँ क्योंकि मुझे ये पता है कि मेरी audiences मुझे पसंद जरूर करेंगी क्योंकि FIR से वो बहुत जादा famous हो गई है और उनके performance को बहुत ही जादा नवाजा गया यहां तक कि सल्मान खान भी है कविता कौशिक के दिवाने और अब मैं आपको ये बता दू कि कविता कौशिक में जब उनको ये पूछा गया कि सिधार शुकला हीना खान गोहर खान के बारे में उनकी क्या राय है तो उन्होंने बहुत अच्छे से जवाब देते हुए ये कहा कि इन तीनों ने भी बहुत अच्छे से खेला है और इस सीजन में क्या होने वाला है वो मैं देखने के लिए उत्सुक हूँ और अब जब मुझे ये मौका फाइनली मिला है कि मैं जाओ बिग बॉस सीजन 14 में तो मैं बहुत अच्छे से खेलना चाहती हूँ और मैं अपना जो एक पसोना है वो अच्छी तरीके से दर्शाना चाहती हूँ तो we wish Kavita Kaushik all the best आपकी क्या राय है आपको क्या लगता है कैसे ही strategize करेंगी Kavita Kaushik अपने गेम को और वो captain बनते ही कितने अच्छे से खेल रही है वो तो हमें दिखी रहा है पर आपकी राय क्या है इस पर कैसा लग रहा है आपको Kavita Kaushik का गेम बिग बॉस सीजन 14 में जर Kavita Kaushik